हेलो फ्रेंड्स, वेलकम तो आज चैनल, दोस्तो आज हम आपके लिए एक बहुती इंटरस्टिंग वीडियो लेगे आएं, तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं दोस्तो आज एक खुद इंटरस्टिंग टोपिक है, कि आखिर साप बीन की धुन पर क्यो नाचते हैं जी हां दोस्तो, साप पून रोप से भहरा होता है और दरसल वे सपेरे की बीन की धुन पर नहीं नाच रहा होता है वह सपेरे द्वारा बीन में की गई हरकत का अनुसरन कर रहा होता है जो कि देखने में ऐसा प्रतीत होता है कि वे नियत्ते कर रहा है पर उन्तो ऐसा नहीं होता है आपने अक्सर देखा होगा कि सपेरे की बीन के उपर बहुत सारे कांच के टुगडे लगे होते हैं उन्हें लगाए जाने का एक कारण होता है, क्योंकि जब उन टुकडों के उपर धूंबिया रोशनी पड़ती है, तो उनसे चमक निकलती है, जिससे की साप हरकत में आ जाता है। इसी कारण जब सपेरे बीन को बजा कर हिलाते वह वाज निकाल रहा होता है, तो इस प्रकाश की चमक के कारण साप का ध्यान उसोर आकर्षित होता है, और साप इसकी चाल का अनुसरन करता है, और हमें यह अबरम होता है कि साप नाच रहा है। दरसल सांप कानों के इस्थान पर अपनी तुचा का इस्तेमाल करता है, वह अपने आसपास के वातवरन में हो रही किसी भी गत्विदी का जायजा अपनी तुचा पर पढ़ रही तरंगों के माध्यम से लेता है, इसलिए हमें हमेशा ये लगता है कि सांप सपेरे की बीन की दुन पर नाच रहा है जबकि असलियत में ऐसा नहीं होता है तो दोस्तों आपको हमारी वीडियो कैसी लगी हम उम्मीद करते हैं कि आपको बहुत पसंद आई होगी तो हमारी वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए धन्यवाद झाल